मुख्यमंत्री जिस तरह से भाषण दिए वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण और मुख्यमंत्री जी मेहरबानी करके हमको समझाना बंद करें। अब मार्गदर्शन आपका बहुत हो गया कि बजट का प्रावधान नहीं किया गया था। शिवधाम का काम, शिवधाम का काम फर्स्ट फेज का शुरू हुआ, 50 करोड़ रुपए का बजट प्रधान, प्रावधान उसमें करके उसका टेंडर लगाया गया और वो फर्स्ट फेज का काम पूरा होने की स्थिति के करीब पहुंचा, सरकार कांग्रेस की बनी तो उसको रोक दिया गया। और मैंने उनको कहा कि शिव के प्रति mandi के लोगों की आस्था तो मेरी व्यक्तिगत आस्था तो है ही है, mandi के लोगों के भी देवभूमि का, देवभूमि himachal pradesh में mandi को छोटी काशी कहा जाता है, लेकिन ऐसा काम मत करिए, मंदिर का काम हो रहा है तो उस काम को मत रोकिए। और उनको इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि किसी भी प्रोजेक्ट, जो बड़ा प्रोजेक्ट होता है उस बड़े प्रोजेक्ट में फेजेस में होता है। वो first phase, second phase, third phase Shivdham के हैं। फर्स्ट फेज का बजट प्रावधान करने के बाद टेंडर हुआ, अब सेकंड फेज की प्रक्रिया शुरू होनी थी तो उसको रोक दिया गया। और ऐसे में मेहरबानी करके गलत मत बोलिए। कहा कि mandi कॉलेज में बिल्डिंग यहाँ पर एक, अ, बन रही है, इसके लिए बजट का प्रावधान नहीं है। उनको मालूम होना चाहिए उस, उस बिल्डिंग में 28 करोड़ रुपए अभी तक हम बजट दे चुके हैं, लेकिन जो एडिशनलिटी उसमें देनी है वो वर्तमान सरकार की जिम्मेदारी है, उसके कारण रुका पड़ा काम। और mandi एयरपोर्ट की अगर बात कह रहे हैं तो mandi एयरपोर्ट के बारे में उनको कहना चाहिए, उनके ज्ञान में ये चीज रहनी चाहिए कहाँ क्या बात बोलनी है। 1000 करोड़, 1000 करोड़ रुपए का बजट का प्रावधान उसमें किया हुआ है। और mandi की यूनिवर्सिटी के बारे में बात करते हैं, mandi की यूनिवर्सिटी एक एक्ट के मुताबिक जो है हमने विधानसभा में बिल ला करके पारित की है और उसके बाद उनको ये जानकारी होनी चाहिए कि mandi की यूनिवर्सिटी शिमला के बाद दूसरा बड़ा कैंपस अगर पूरे स्टेट में है तो वो mandi का है, जहां पर 6000 से ज़्यादा, 6000 से ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं। और ऐसे में वहां पर यूनिवर्सिटी अगर स्थापित की उस यूनिवर्सिटी को भी बंद करने की वो जो है वो आ, मानसिकता उनके इससे काम करने के तरीके से झलक रही है, क्योंकि जो शिमला एचपी यूनिवर्सिटी से जो हमने स्टाफ वहां पर डिप्यूट किया था उसको फंक्शनल करने के लिए वो सारा स्टाफ वापस भेज दिया गया।